हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ अचारी मसाला गोभी की रेसिपी। और आज मैंने जिस तरीके से ये गोभी बनाई है, उस तरीके से जब आप गोभी बनाएंगे तो सभी को बहुत पसंद आएगी और खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है। आप चाहें तो इसे किसी फेस्टिवल पर और चाहें तो कोई गेस्ट आने पर बना सकते हैं। तो जब आप फेस्टिवल पर बनाएंगे तो इसमें लहसुन प्याज नहीं डालिएगा आज, लेकिन मैंने इसमें लहसुन प्याज सभी कुछ डाला है। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ आपको मैंने क्या-क्या सामान इसमें लिया है। तो मैंने ये ली है गोभी आधा किलो, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है और तीन लिए हैं मैंने आलू, चार लिए मैंने छोटे साइज़ के टमाटर और दो हरी मिर्च, चार से पाँच लिए लहसुन की कली और दो ली हैं मैंने छोटी प्याज। तो ये सारे सामान से आज मैं बहुत ही टेस्टी गोभी की रेसिपी दिखाने वाली हूँ आप सभी को। और ये ले लिया मैंने करी पत्ते की दो डंडियाँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि पानी में उबाल आने के बाद टमाटर डाल देंगे और सबसे पहले टमाटर को बॉईल कर लेंगे। आज हम टमाटर बॉईल करके मसाला पीसेंगे। तो ये देखिए, जब टमाटर इस तरीके के हो जाएंगे, उनका छिलका अलग होने लग जाएगा, तो गैस बंद कर देंगे और टमाटर को ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। और जब टमाटर हमारे ठंडे हो जाएंगे तो इनका छिलका उतार कर इन्हें काट कर मसाला पीस लेंगे इनका। तो अब ये टमाटर ठंडे हो गए हैं, इस तरीके से देखिए इसका ये वाला पार्ट निकाल देना है और छिलका उतार लेना है और फिर चाकू की हेल्प से इसको मोटे-मोटे पीस में कट कर लेना है। देखिए, जब इस तरीके से टमाटर बॉईल करके आप मसाला पीस के गोभी बनाएंगे तो सच में उसका टेस्ट बिल्कुल यूनिक होगा। तो अब हम काट लेंगे अपनी गोभी। ये देखिए, इस तरीके से मोटे-मोटे पीस गोभी के काट लेने हैं। ये देखिए, गोभी और आलू को हमने अच्छे से पहले ही धो लिया है आज, तो गोभी को बाद में नहीं धोएंगे, धोकर इसे कॉटन के कपड़े पर रख लेना है जिससे कि इसका सारा पानी सोख जाए। अभी मैंने आलू भी मोटे-मोटे पीस में काट लिए हैं। तो ये आलू और गोभी हमारे तैयार हैं। ये काट लिया मैंने बिल्कुल बारीक बारीक हरा धनिया। ये मैंने प्याज ले ली है, तो प्याज को काट लिया मैंने पतला पतला लंबा लंबा। ये मैंने लहसुन की कली को छील कर इस तरीके से बिल्कुल बारीक कूट लिया है। ये देखिए, लहसुन का पेस्ट तैयार हो गया है। तो अब हम अपने टमाटर का पेस्ट तैयार कर लेते हैं। अब टमाटर का पेस्ट तैयार हो रहा है हमारा। तो ये देखिए, ये टमाटर हमारे पिस गए हैं। तो अब हम गोभी में डालने वाला एक स्पेशल मसाला तैयार करते हैं जिसे कि हमें गोभी में मिक्स करना है। तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा ले लिया काला नमक। देखिए, मसाले आप अपनी गोभी की सब्जी के हिसाब से लीजिएगा। ये मैंने थोड़ा सा ले लिया सफ़ेद नमक, थोड़ा सा ले लिया धनिया पाउडर थोड़ी सी ले लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। देखिए, मसालों की क्वांटिटी आप गोभी के हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा ले लिया मैंने आंवला पाउडर। देखिए, यहाँ पर आप चाहें तो आम, अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अमचूर पाउडर की जगह हमेशा आंवले का पाउडर ही यूज करती हूँ। ये मैंने थोड़ी सी ले ली है हींग और थोड़ी सी ले ली है मैंने कसूरी मेथी। तो ये मसाले तैयार हैं और इन्हें अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, तो ये गोभी का स्पेशल मसाला हमारा तैयार हो गया है। इस मसाले से गोभी के टेस्ट में दुगना स्वाद आएगा। तो अब ये ले लिए मैंने फ्राई करने के लिए दो तेज पत्ते ले लिए हैं, करी पत्ता ले लिया है, एक साबुत लाल मिर्च ले ली है, थोड़ा सा ले लिया जीरा, थोड़ा सा लेंगे मेथी दाना। अगर आपके पास कलौंजी है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अचारी गोभी तो कलौंजी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये ले लिया मैंने दो पीपल बीच से तोड़ ली है और चार काली मिर्च ले ली है। आपके पास और कोई खड़ा मसाला है तो आप वो भी यूज कर सकती हैं। यहाँ मैंने दो हरी मिर्च ले ली है और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा ले लिया है। और यहाँ पर ले लूँगी दो चम्मच दही। ये मैंने दही ले ली है, इसे अच्छे से इस तरीके से फेंट लेंगे। तो ये सारे मसाले मैंने यूज किए हैं आज की गोभी में। सबसे पहले हम आलू और गोभी को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में चढ़ा लेंगे सरसों का तेल। अच्छे से गर्म होने के बाद उसमें डाल देंगे अपने आलू। तो सबसे पहले हम आलू को गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। देखिए, हाई फ्लेम पर इनको नहीं फ्राई करना है। अगर हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ऊपर कोटिंग गोल्डन हो जाएगी, लेकिन अंदर से हमारे आलू और गोभी कच्चे रह जाएंगे और सब्जी हमारी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो ध्यान रखना है, मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए इसे गोल्डन कर लेना है। जब इस तरीके से गोभी बनाएंगे तो गोभी बिल्कुल खिली खिली बनेगी, घुटेगी भी नहीं और खाने में भी बेहद स्वाद होगी। देखिए, इस तरीके की सब्जी आप या तो ढाबे पर या फिर शादियों में हलवाई के हाथ की आपने खाई होगी, और जब इस तरीके से आप घर में बनाएंगे तो आपको इस सब्जी का टेस्ट उस सब्जी से भी ज़्यादा अच्छा आएगा। ये देखिए, ये गोल्डन हो गए हैं, तो अब इन्हें निकाल लेंगे हम एक प्लेट में और इसके बाद हम अपनी गोभी फ्राई कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया आलू पर। अब हम गोभी डाल देंगे और गोभी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। चलाते हुए गोभी को भी अच्छे से पका लेंगे। देखिए, इस गोभी की सब्जी को बनाने के लिए मसाले निकालने में या फिर पेस्ट बनाने में इन सब में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन गोभी की सब्ज़ी फिर फटाफट से तैयार हो जाती है, क्योंकि इसे पकाने में फिर हमें टाइम नहीं चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी हमारी गोभी देखिए पक गई है, फ्राई हो गई है गोभी भी, तो ये हमने निकाल ली है। इस तरह की गोभी रखनी है और उसके बाद उसमें डाल देना हमें ये सूखा मसाला जो इसमें तैयार किया था और अच्छे से गोभी में मिक्स कर देना है।
और ध्यान रखिएगा कि अब जब हम सब्ज़ी को फ्राई करेंगे तो मसाले हमें इन मसालों को ध्यान में रखते हुए डालने हैं, क्योंकि हम मसाले यहाँ पर सब्ज़ी में, गोभी में डाल चुके हैं। तो अब हमारी कढ़ाई में जो तेल था उसमें से एक्स्ट्रा ऑयल हमने निकाल दिया है और इस ऑयल को ये गर्म है तो इसी में डाल दिए हमने फ्राई करने के लिए अपने तेज पत्ता, करी पत्ता, लाल मिर्च, मेथी, जीरा और अपने खड़े मसाले। और जब ये चटक जाएँगे तो इसके बाद डाल देंगे हम अपने लहसुन का पेस्ट। लहसुन के पेस्ट को पकने में टाइम लगता है, इसलिए सबसे पहले लहसुन का पेस्ट डालिए। लहसुन का पेस्ट डालने के बाद डाल देंगे हम इसमें प्याज। अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे हम अपने मसाले। तो सबसे पहले डाल देंगे हम इसमें हल्दी पाउडर एक चम्मच, क्योंकि हल्दी हमने गोभी में नहीं डाली है। थोड़ा सा डाल देंगे नमक, क्योंकि नमक हम गोभी में पहले ही डाल चुके हैं। थोड़ा सा धनिया पाउडर और अच्छे से मिक्स करेंगे। सिर्फ ये तीन ही मसाले यहाँ पर यूज कर रहे हैं, क्योंकि बाकी के मसाले हम गोभी में मिक्स कर चुके हैं। अब यहाँ पर डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। अभी हमारे टमाटर क्योंकि बॉईल हुए हैं तो बहुत ही जल्दी ये चिकनाई छोड़ देगा मसाला, बहुत जल्दी पकेगा। तो इस तरीके से बराबर चलाते हुए मसाले को भून लेना है अच्छे से। देखिए जितना अच्छा हम मसाला भूनते हैं उतना ही सब्जी में हमारे में टेस्ट आता है। जब ये चिकनाई छोड़ देगा मसाला तो हम सबसे पहले डाल देंगे इसमें दही। तो अब देखिए मसाले ने हमारे ने चिकनाई छोड़ दी है, चिकनाई ऊपर आने लगी तो इसमें डाल दी मैंने दही। दही डालने के बाद फटाफट से चला देना है क्योंकि दही फट जाएगी। तो दही डालने के बाद ये इस तरीके से बराबर चलाते रहना जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। और जब इसमें उबाल आ जाएगा तो उसके बाद डाल देना है इसमें आलू। अब ये हमारा मसाला तैयार है आलू डालने के लिए। तो अब हम इसमें डाल देंगे आलू और अच्छे से चलाते हुए दो मिनट तक मिक्स करेंगे। दो मिनट में हमारा मसाला आलू के अंदर तक चला जाएगा और उसके बाद डाल देंगे हम अपनी गोभी। तो अब ये मसाला आलू के अंदर अच्छे से पहुँच गया है तो इसमें हम गोभी ऐड कर देते हैं। ये देखिए, अब गोभी ऐड करने के बाद अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। और जब मिक्स हो जाएगी तो इसमें डाल देंगे हम अदरक के टुकड़े और हरी मिर्च कटी हुई। और दो मिनट चलाने के बाद गैस को बंद कर देंगे।
तो ये देखिए गोभी हमारी तैयार हो गई है, कलर भी बहुत अच्छा आया है, बिल्कुल खिली खिली और एकदम खुशबूदार गोभी हमारी तैयार हुई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ बिल्कुल बारीक बारीक अदरक और ये डाल देंगे हम चार हरी मिर्च और अच्छे से चलाते हुए मिक्स करने के बाद गैस को बंद कर देंगे और ऊपर से डाल देंगे इसमें हम हरा धनिया। और उसके बाद हम अपनी सब्जी को निकालेंगे किसी भी स्टील या कांच के बर्तन में। तो ये देखिए गर्मा गर्म गोभी की सब्ज़ी हमारी तैयार है। आप चाहें तो इसके साथ नान, चाहे तो पराठा, चाहे तो पूरी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है। तो आप भी ट्राई कीजिए रेसिपी एक बार। और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप नए हैं चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसी तरीके की रोज़ एक नई वीडियो मैं लाती हूँ आप सभी के लिए। Thank you so much. तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।